Hello, welcome to Dark Knight Tarot. आज मैं जिस टॉपिक पे रीडिंग कर रही हूँ वो है कि आपके पर्सन को रिग्रेट है आपको लूज़ कर देने का, ठीक है। हम चेक करते हैं कि आपके पर्सन को रिग्रेट है जो उन्होंने आपको लूज़ कर देने का। जनरल रीडिंग होती है, आप रेजोनेट कर भी सकती है और नहीं भी, और मैं किसी भी स्पेसिफिक जेंडर की रीडिंग नहीं करती। अगर आप लड़के तो इसे अपने तरीके से देखें और अगर आप लड़की हैं तो इसे अपने तरीके से देखें, ठीक है। मेरी सारी रीडिंग्स टाइमलेस होती हैं, जब भी आपके सामने आई आपसे रेजोनेट कर सकती हैं। और अगर ये रीडिंग्स आपसे रेजोनेट नहीं करती, ये वाली रीडिंग जो मैं कर रही हूँ, तो मेरे चैनल पर बहुत सारी रीडिंग्स हैं, स्क्रॉल करें, टॉपिक सेलेक्ट करें और अपनी मर्ज़ी की रीडिंग इंजॉय करें, ठीक है। प्लीज़ my listen spirit guide मुझे बताइए, मेरे व्यूवर को लूज़ करने का इनके पर्सन को रिग्रेट है। प्लीज़ my listen spirit guide मुझे गाइड कीजिए, मेरे व्यूवर को लूज़ करने का इनके पर्सन को रिग्रेट है। टेक अ डीप ब्रेथ, अपने पर्सन के बारे में सोचें। प्लीज़ my ancestor spirit guide मुझे गाइड कीजिए। यार इतना सारा गिर रहा है, चलो। मेरे व्यूअर को लूज़ करने का इनके पर्सन को रिग्रेट है। प्लीज़ my ancestor spirit guide मुझे बताइए, मेरे व्यूअर को लूज़ करने का इनके पर्सन को रिग्रेट है। ओके ठीक है। Solar chakra and spiritual strength, I hope आपको कार्ड्स नज़र आ रहे हों। मटेरियल एंड स्पिरिचुअल प्रॉस्पेरिटी, ठीक है, एंड ऑब्स्टिकल्स एंड चैलेंजेस, ठीक है। अब हम क्लैरिफाई करेंगे। फर्टिलिटी, आपके पर्सन ने जब आपको लूज़ किया, आपके पर्सन ऐसा हो सकता है कि हार्ट चक्रा उनका ओपन नहीं है था, अब हो रहा है। जब आपको लूज़ किया, आप अपने पर्सन को अपना प्यार दिखा रहे होंगे, अपने इमोशंस दिखा रहे होंगे, लेकिन आपके पर्सन एक्सेप्ट करने को रेडी नहीं होंगे। लव बिगन, बिल्कुल हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है आपके पर्सन का, मैं इसको लूँगी, ठीक है। देखें, foundations and achievement and harmony, new beginning, बिल्कुल आपके पर्सन, आपके पर्सन का जो है ना हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है। आपके पर्सन का पास में हार्ट चक्रा ओपन नहीं था, ठीक है। Third eye chakra, stand your ground, बिल्कुल रिऑर्गेनाइज एंड आपके पर्सन जब भी, जब भी आप अपने, अपने पर्सन से कनेक्ट होने की कोशिश करते थे, आपके पर्सन आपको समझ नहीं पा रहे थे, ठीक है। आपने बहुत ज़्यादा उनको अपना प्यार, लव, केयर, जेंटलनेस सब दिखाने की कोशिश की, लेकिन आपके पर्सन नहीं समझ पाए क्योंकि उनका हार्ट चक्रा ब्लॉक था, ठीक है। वो पास्ट में किसी रिलेशनशिप की वजह से हो सकता है या पास्ट में उनके ऐसे बैड उनके एक्सपीरियंस रहे जिसकी वजह से उनका ये हर आ, किसी भी रिलेशनशिप को देखने का ये उनका नज़रिया बन चुका है, ठीक है। आपके पर्सन आपसे दूर होके वो फीलिंग ऑफ लॉस तो है उनको, उनको इस रिलेशनशिप में आने से पहले बहुत ज़्यादा ऑब्स्टिकल्स एंड चैलेंजेस का सामना करना पड़ता। वो पहले पास में ये सब कुछ चीज़ें सोच रहे थे, उनको ऐसा लग रहा था कि कि इस सिचुएशन पे वर्क करूँ, इससे इससे मुझे अभी जो मटेरियलिस्टिक चीज़ों की ज़रूरत है, जो मेरी स्पिरिचुअलिटी, जो मेरी मटेरियल जो चीज़ें हैं, मैं उनको देख लूँ। लेकिन जब से आप उनसे दूर हुए हैं, जब से उन्होंने आपको लूज़ किया है, उसके बाद से उनको समझ में आ रहा है कि हर काम में चैलेंजेस है। हर हर मैं कोई भी चीज़, कोई भी कोई भी अपनी लाइफ में चीज़ें स्टार्ट करने जाऊँगा, हर जगह एक मेरे को चैलेंज फेस करना पड़ेगा। तो क्या मैं हर चीज़ से भागूँगा? उनके पास स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ आ रही है, उनका सैक्रल चक्रा हील हो रहा है, उनका हार्ट चक्रा हील हो रहा है। जहाँ जब हार्ट चक्रा हील हो रहा है तो उनका लव बिगिंस, it means उनका उनका हार्ट चक्रा जब हील हो रहा है तो वो आपके प्यार को, आपके पास की चीज़ों को क्या आप उनको प्रोवाइड करना चाह रहे थे, उन सब चीज़ों को वो अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं, ठीक है। फाउंडेशंस एंड अचीवमेंट्स, उनको पता है, उनको उनके लिए मटेरियलिस्टिक चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन वो अपनी अचीवमेंट और फाउंडेशन उनको समझ में आ रहा है। इंसान जब इतना पैसा कमाता है, जब फैमिली ना हो तो उसका इस्तेमाल कहाँ करेगा। हारमोनी, वो आपके साथ हारमोनी लाना चाहते हैं, न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, लेकिन उनको पता है डिसेप्शंस एंड एनवी, उनकी लाइफ में डिसेप्शंस एंड एनवी इतनी रही है कि वो मास्क वो खुद भी पहनने लग गए। लेकिन थर्ड आई चक्रा उनका ओपन हो रहा है, ठीक है, आपको लेकर थर्ड आई चक्रा ओपन हो रहा है, वो उनको समझ में आ रहा है आप में और लोगों में फ़र्क है। स्टैंड योर ग्राउंड, वो अब आपके लिए स्टैंड लेना चाहते हैं। अगर उन्होंने फैमिली की वजह से छोड़ा, किसी थर्ड पार्टी की वजह से लूज़ किया आपको पास्ट में, या आपको वो चीज़ नहीं दे पाए, वो सब कुछ प्रोवाइड नहीं कर पाए, अब वो आपको समझना चाह रहे हैं। Clarify sacral chakra please my spirit guide, मेरे व्यूवर के पर्सन क्या उनको लूज़ करके, उनको लूज़ करने का उनको कोई रिग्रेट है? Please my spirit guide clarify. बिल्कुल आपकी तरफ कोई ना कोई कॉल टेक्स्ट करना चाह रहे हैं, उनका उनका जो सैक्रल चक्रा है वो हील हो रहा है। बॉटम ऑफ द डेक है नाइन ऑफ पेंटिकल। बिल्कुल अपने कैरियर पे बहुत ज़्यादा फोकस था आपके पर्सन, आपके पर्सन का हार्ट चक्रा ब्लॉक रहा है। जब भी, जब से आप उनकी लाइफ में आए हैं, आप वो उनको हील करना स्टार्ट किया, लेकिन उनके पास ट्रॉमास इतने थे कि उनके अंदर वूंड्स थे जो उनको हील होना बहुत ज़रूरी था, ठीक है। जब से आपने जो इन, इनकी लाइफ में अपना एक एक जो रोल निभाना था वो आपने निभाने के बाद जब से आप इनकी लाइफ से निकले हैं तब से उनको और ज़्यादा एहसास हो रहा है कि आप उनको क्या प्रोवाइड कर रहे थे, ठीक है, आप उनको क्या उनको क्या दे रहे थे, उनको इस बात की समझ आ रही है। अपने spiritual strength, please my spirit guide, यहाँ पे मुझे बताइए स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ का स्ट्रेंथ का कार्ड क्यों है। Clarify spiritual strength, clarify spiritual strength. Knight of cups, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहे हैं। Cancer Scorpio Pisces, Cancer Scorpio Pisces, यहाँ यहाँ पे आप या आपके पर्सन या sun moon Venus rising Cancer Scorpio Pisces हो सकते हैं आप लोग, ठीक है। Clarify material and and spiritual prosperity. Hierophant, ऐसा हो सकता है ऑर्थोडॉक्स उनकी फैमिली हो जो पहले कहती हो कि ये ज़रूरी है किसी रिलेशनशिप में आने से पहले, किसी मैरिज से पहले, पहले आप ये करें, पहले आपको मटेरियलिस्टिक इतना स्टेबल स्टेबल होना चाहिए। इट मीन आपके पर्सन बहुत ज़्यादा इस टाइप के माइंड के हैं, पहले हर चीज़ होनी चाहिए फिर मैरिज या अपने रिलेशनशिप के बारे में, इमोशनल चीज़ों के बारे में सोचना चाहिए, और अगर वो चीज़ें आपके लिए उस वक्त नहीं है तो आपको कोई और मिल जाएगा। देखें यहाँ पे वो कमिटमेंट से भागते हैं, वो मैरिज इन सब चीज़ों को एक एक बर्डन की तरह लेते हैं। आपके पर्सन आपके पर्सन को ये सब बर्डन लगता है। आपके पर्सन को लगता है कि उनकी जो एक इंडिपेंडेंस, जो इंडिपेंडेंट आपके पर्सन है, ये सब कुछ उनसे छीन लिया जाएगा। सही सही है। आपके पर्सन को ये सब चीज़ें ऐसा लगता है कमिटमेंट देना, किसी के साथ कमिटेड हो जाना, उसको अपना टाइम देना, उसको उससे बहुत सी चीज़ों में राय भी लेना, उसे सही गलत का पूछना, तो ये आपके पर्सन को कुछ ऐसा लगता है बर्डन टाइप, ठीक है। पेंटिकल्स, आपके पर्सन अपने कैरियर कैरियर की वजह से आपका रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुआ है। Clarify obstacles and challenges, please my spirit guide, obstacles and challenges, clarify obstacles and challenges. Balance करना, उनको उन आपके पर्सन ऐसा हो सकता है बैलेंस नहीं कर पाते, ठीक है, वो बैलेंस बिल्कुल नहीं दे पाते हैं। तो अपने अपने कैरियर को देखेंगे तो वो आपको देखना भूल जाएंगे, उनके पास कोई बैलेंस नहीं है। उनको ऐसा लगता है इधर भी इतना टाइम दूँ, उधर भी इतना टाइम दूँ, मैं कैसे कर पाऊँगा। यहाँ पे यहाँ पे है Taurus, Cancer, Scorpio, Pisces, Aries, Leo, Sagittarius. Clarify fertility, please my spirit guide मुझे बताएं यहाँ पे फर्टिलिटी का कार्ड क्यों है। Clarify fertility, clarify fertility, please my spirit guide मुझे गाइड कीजिए फर्टिलिटी का कार्ड क्यों है। Clarify fertility.
बिल्कुल आपको अपना सोलमेट समझ रहे हैं, हील हो रहे हैं आपके पर्सन। सिक्स ऑफ कप, उनको रिग्रेट भी है लॉस का, लेकिन उनको पता है उनका हार्ट चक्रा ओपन नहीं था, वो आपके साथ ही नहीं किसी और के साथ भी उनका हार्ट चक्रा ओपन नहीं था, ठीक है। वो बस जो जो मटेरियलिस्टिक चीज़ें हो गई, जो टेम्परेरी चीज़ें हो गई, उनको वही भाती थी। इट मीन्स टेम्परेरी इस सेंस फ्लर्टिंग कर ली, बातें कर ली, चार लोगों से कर ली। देखिए अगर हम किसी के साथ स्टेबल होंगे तो वो one person, one man one person होता है, या one woman one person. It means एक जो इंसान एक के साथ होता है वो सबके साथ नहीं होता। वो आपके पर्सन ऐसे थे कि फ्लर्ट एंड फन में ज़्यादा उनका माइंड था, उनका हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है इस वक्त। देखिए यहाँ पर आया टू सिक्स ऑफ कप्स, वो आपको सोलमेट की तरह देख रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं मैजिशियन के साथ। आपके पर्सन को लॉस है, लॉस हुआ है, आपको आपको खोने का रिग्रेट हुआ है, रिग्रेट इतना हुआ है कि उन अपने हार्ट चक्र को ओपन कर रहे हैं, अपनी गलती को समझने की कोशिश कर रहे हैं इस रिश्ते में, क्योंकि आप जो उनकी ज़िंदगी से गए हैं वो कुछ उनके उनको अच्छा अच्छा वो नहीं हो रहा। उनको पता है आप डिफेंसिव हो चुके हैं उनकी तरफ से, उन उनको जो आप प्यार देते थे आप वो नहीं दे रहे, आप डिफेंसिव मूड पर हैं। नाइन ऑफ वैंड्स, ठीक है, जो उन्होंने उन्होंने आपका आपका बार बार कप ऑफ लव रिजेक्ट करते रहे, अब आप अपने कप को लेकर डिफेंसिव हो गए, वो आप इस पर्सन को प्रोवाइड नहीं करना चाह रहे, ये पर्सन आपका जानता है, ठीक है। देखें बिगनिंग करना चाहते हैं फूल के साथ, वो चाहते हैं कि आपको रेडी किया जाए कि बिगनिंग करें। उनको इतना लॉस और रिग्रेट फील हो रहा आपकी ज़िंदगी में जाने का, जो आप उनको उनकी ज़िंदगी में रहकर नहीं समझा पा रहे थे। जब से आप स्टैंड your ground, आपने सब जब से अपनी पावर में स्टैंड किया है, जब से आपके पर्सन को ऐसा लगा है नहीं मैंने मैंने गलत इंसान को रिजेक्ट किया है, मैंने गलत इंसान को एक्सेप्ट नहीं किया अपनी लाइफ में, उनका हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है। जब से आप उनकी ज़िंदगी से गए हैं, अपनी गलती को समझने की कोशिश कर रहे हैं। Clarify foundation and achievement, two cards हैं, मैं वन कार्ड लूँगी। Clarify foundations and achievement, clarify foundations and achievement. Page of hands, आपके ऊपर नज़र है, ये मत समझे कि उनकी नज़र आप पे नहीं है, वो अपनी लाइफ आपके साथ ही स्टार्ट करना चाहते हैं। क्लैरिफाई हार्मनी, वो आपके ऊपर नज़र रखे हुए हैं सोशल मीडिया साइट पे और किसी भी तरीके से। हार्मनी, पेज ऑफ पेंटिकल, आपको कोई ना कोई सॉलिड ऑफर देना चाहते हैं, आपके लिए उन्होंने कोई गिफ्ट्स ख़रीदा हुआ है या तो कुछ भी किया हुआ है, वो इस चीज़ों को रिन्यू करना चाहते हैं। देखें चैरियट, तेज़ी से आपकी तरफ आना चाहते हैं, इस रिलेशनशिप को एक रिन्यू करना चाहते हैं। उनको पता है इल्यूजन्स हैं आपके माइंड में इनको लेकर, और उनके भी माइंड में है कि ये रिलेशनशिप दोबारा स्टार्ट होगा या नहीं। देखिए new beginning, ace of सोर्ड यहाँ पे बिगनिंग करना चाहते हैं, आपके पर्सन क्लैरिटी लाना चाहते हैं। बॉटम ऑफ द डेक है मेरे पास सन, क्लैरिटी लाना चाहते हैं, यहाँ पर न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, डिसीजन मेकिंग करना चाहते हैं आपके लिए कोई सॉलिड डिसीजन मेकिंग जिससे आपको ऐसा लगे कि ये पर्सन अब मेरे साथ ये नहीं करेगा, अब मुझे रिजेक्ट नहीं करेगा। इस पर्सन ने आपको इस रिलेशनशिप में एक बार नहीं बहुत बार रिजेक्शन दी है, ठीक है। लेकिन अब जो आपने न्यू बिगनिंग करी है ना, वो आपके पर्सन को हिला देने वाली है। It means आपके पर्सन को ऐसा लग रहा है कि आप रेडी हैं अपनी लाइफ में किसी और को एक्सेप्ट करने के लिए इस पर्सन के अलावा, ठीक है। Clarify deception and envy, clarify deception and envy. Ace of Wand, उनको क्लैरिटी मिली है, डिसेप्टिव वही थे, उन्होंने ही डिसेप्शन, मैनिपुलेशन, यहाँ पर सब कुछ उन्होंने किया हुआ था। आप तो कब से बिगनिंग चाह रहे थे। ऐसा हो सकता है कोई किसी किसी की फैमिली प्रॉब्लम हो, किसी किसी के फादर फिगर का प्रॉब्लम हो, लेकिन यहाँ पर मुझे जो मोस्टली लग रहा है यहाँ पे पेंटिकल्स प्रॉब्लम है। आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा मटेरियलिस्टिक चीज़ों का शौक़ है, वो बहुत ज़्यादा गोल ओरिएंटेड है, वो शॉर्ट टर्म चीज़ों में ज़्यादा बिलीव करने वाले पर्सन हैं, वो फ्लर्ट एंड फन में ज़्यादा बिलीव करने वाले पर्सन थे, इमेच्योर पर्सन थे वो। उन्होंने कभी आपके ऑफ़र को कभी सीरियस वे में देखा ही नहीं। It means attach तो होते चले जा रहे थे वो इन डेप्थ अपने अपने सोल से आपसे, लेकिन जब तक जब से आपने डिटैचमेंट दिखाई है ना उनको, जब से आपने उनको ये क्लियर कर दिया है मैं जा सकती हूँ अभी भी, मैं अपनी लाइफ को किसी और के साथ स्टार्ट करती हूँ, उस वक्त से आपके पर्सन को ऐसा लगा है नहीं मैं इसी पर्सन के साथ अपनी फैमिली स्टार्ट करना चाहता हूँ या चाहता था, ठीक है। Clarify third eye chakra, clarify third eye chakra, clarify third eye chakra. Third eye chakra open हुआ है, क्वीन ऑफ कप्स। आप उनको इमोशनली फुलफिल करते हैं। थर्ड आई चक्रा उनका ओपन हो गया, आपकी तरफ आना चाहते हैं। देखें थर्ड आई चक्रा को क्लैरिफाई करा है क्वीन ऑफ कप्स ने। उनको समझ में आया है कि आपसे जितना इमोशनली वो सेटिस्फाई हैं, जितना आप उनको हील करते हैं, जितना आप उनको खुश रख सकते हैं, कोई और नहीं रख सकता। उनका थर्ड आई चक्रा इस वे में ओपन हुआ है, ठीक है। आपकी तरफ मूवमेंट लेना चाहते हैं, सेवन ऑफ पेंटिकल। कहीं ना कहीं सोचते हैं कि आप खुद ही आ जाएंगे, फिर उनको लगता है नहीं मैं बहुत इतना रिजेक्ट कोई किसी के करने के बाद कोई किसी के पास जाता है क्या, कि आपके पर्सन फिर ये चीज़ें सोचते हैं। सेवन ऑफ कप्स, बेसब्री से आपके लिए इंतज़ार भी है, इमोशंस भी हैं और फिर ख़ुद आने की प्लानिंग भी है। Clarify stand your ground, clarify stand your ground. Okay, one card मुझे मिल चुका है, seven of pentacle, stand your ground. आपको कहा जा रहा है स्टैंड your ground करें, अपने पर्सन का वेट करें, अपने पर्सन की तरफ जाइएगा मत। आपके person equal give and take करना चाहते हैं, कोई ना कोई ना कोई आपको एक बिग ऑफर प्रोवाइड करना चाहते हैं। It means कोई स्टेबल ऑफर, मैरिज का हो सकता है, किसी स्टेबिलिटी का हो सकता है। देखिए डिसीजन मेकिंग करेंगे आपके साथ, इक्वल गिव एंड टेक करेंगे, आपको स्टेबल ऑफर प्रोवाइड करेंगे। आपके पर्सन के माइंड में है आपको स्टेबिलिटी प्रोवाइड करना, ठीक है।
आपके पर्सन आपके साथ एक बिगनिंग करना चाहते हैं, उनको रिग्रेट तो है लूज़ करने का, लेकिन इतना उनको उनको इतना ज़रूर समझ में आया है, मैं कुछ ना कुछ इस पर्सन के साथ ऐसा गलत कर रहा था, इतने पास में जिस पर्सन ने इतने वक्त मेर, मेरा साथ देने के बाद आप कहीं ना कहीं उनको डीप डाउन सेटिस्फाई करते थे, आपको वो सिर्फ फॉर ग्रांटेड ले रहे थे, चाहते तो वो भी थे, उनको ऐसा लगता था कि मैं अपने पहले फाइनेंशियल इशू को देख लूँ, पहले अपनी फैमिली को देख लूँ। उन्हों उन्होंने आपको इग्नोर आप यूँ होते रहे क्योंकि आपने अपनी आप क्योंकि हर वक्त अवेलेबल रहे, आप हर वक्त कॉल टेक्स्ट मैसेज करते रहे, आप हमेशा अपना कप ऑफ लव प्रोवाइड करते रहे, इसलिए आपको निगलेक्ट किया गया, इसलिए आपको इग्नोर किया गया। तो अब आपके पर्सन का थर्ड आई चक्रा ओपन हो रहा है, मैं गलत कर रहा था, मुझे इक्वल गिव एंड टेक करना चाहिए, मुझे इक्वली बैलेंस करना चाहिए, चाहे मेरी फाइनेंशियल इशू है, चाहे मेरी फैमिली इशू है, चाहे मेरा पर्सन है, उनको पता है उन, क्योंकि आपने एक, अपने अप, आ, एक पॉइंट पे आके आप थक गए, ठीक है, लेकिन अब इस थकने से एक अच्छा ज़रूरी हो रहा है, जब से आपने इस पर्सन को देना बंद किया है, जब से आपने इस पर्सन को बिल्कुल ही अपनी लाइफ से कट ऑफ किया है, इस पर्सन को रियलाइज़ हो रहा है कि उसकी वैल्यू आपकी ज़िंदगी में क्या है, आप उसके लिए क्या मायने रखते हैं, वो कहाँ गलत कर रहा है, कहाँ सही कर रहा है, उसने आपके साथ कितना गलत कर चुका है। उसका हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है, दिल से वो अब आपको एक्सेप्ट करना चाह रहा है, जो वो इतने टाइम से एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा था, जो आप उसको प्रोवाइड कर रहे थे, जो आप उसको कप ऑफ लव दे रहे थे, जो आपको अपने, जो आप इस पर्सन को अपने इमोशंस दे रहे थे, जो वो एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा था, लेकिन वो अब एक्सेप्ट करना चाहता है आपके प्यार को, आपकी केयर को, आपके लव को, और इन रिटर्न आपको देना भी चाहता है वो सब। उसको समझ में आ रहा है डिसेप्शन और एनवी वो सब कुछ खुद कर रहा था, अपने साथ गलत उसने अब तक सिर्फ खुद किया है, क्योंकि आपके साथ सही नहीं कर कर, ठीक है। इस रीडिंग को मैं यहीं तक रखूँगी। अगर आपको मेरी रीडिंग अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। एनर्जी एक्सचेंज के लिए लाइक कमेंट दबाना मत भूलें। Thank you.